लोकेश जिंदल जी, ये दो परसेंट वाली सीटें हैं, इनको आपने देख लिया, और वहां साढ़े नौ से दस परसेंट मुसलमान भी है, और मुसलमान सीटें कम से कम उन्नीस हैं जहां पर भी वोट बंट रहा है। कांग्रेस के पास जो वोट जाता था उबदासा, मांडवी, वडगाम, पालनपुर, इन सब जगहों पर, वहां से भी वोट कट रहा है। मैं पूछना चाह रही हूं, आज कांग्रेस का अस्तित्व है क्या?
नाविका जी देखिए, जो कच्छ का एरिया है, अबदासा, मांडवी, भुज, यहाँ पर कांग्रेस मजबूत है। सौराष्ट्र में अमरेली का जो एरिया है, भावनगर, पोरबंदर और बेट द्वारका, राजकोट, यहाँ पर भी भले ही मीडिया में ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि आम आदमी पार्टी यहाँ पर वोट कटिंग करेगी, बट ऐसा ग्रास रूट पर कहीं भी दिख नहीं रहा है। कांग्रेस मजबूत है, जो आम जो किसान है वो आज भी कांग्रेस के साथ खड़ा है। देखिए, आम आदमी पार्टी का एक अर्बन बायस है, वो एक किसान की जो ज़रूरतें हैं। मैं राजकोट मंडी की आपको आपको एक उदाहरण देना चाहूँगा। आज राजकोट मंडी में चना, आज जिसका एमएसपी सरकार पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास रखती है, आज भी साढ़े चार हज़ार रुपये में चना जो है गोदामों में भरा पड़ा है, जिसकी उठाई नहीं हो रही। इस बात को लेके कांग्रेस ने बहुत बार ये मुद्दा उठाया है, कांग्रेस की जो किसान है उसको एमएसपी मिलना चाहिए, तो किसान जो है किसान जो है वो आज भी कांग्रेस के साथ है।
नहीं, नहीं, मुद्दा उठाने से क्या कांग्रेस जीत सकती है आशुतोष जी? मुद, केवल मुद्दा उठाने से कांग्रेस अपना अपना वोट शेयर बचा सकती है, क्योंकि एमसीडी में ऐसा नहीं हुआ है।
और जो मिल्क
क्या Gujarat में ऐसा हो पाएगा?
एमसीडी और Gujarat के चुनाव को कंपेयर करना बहुत गलत होगा नाविका जी।
भाई साहब, आप वहां है नहीं, जमीन पर आपका कोई लीडर नहीं गया,
जमीन पर हमारा पूरा पूरा संगठन है नाविका जी, पूरा संगठन है ग्रास रूट पे।
तो यानी कि आप कह रहे हैं कि rahul gandhi की जरूरत नहीं है?
और कल आपको एक बहुत बड़ा सरप्राइज मिलेगा, आप मुझसे लिख के ले लीजिए, आप कल मुझसे लिख के ले लीजिए।
नहीं नहीं, तो आप कह रहे हैं rahul gandhi की जरूरत नहीं है।
आज देखिए, अरविंद केजरीवाल जी ने लिख कर दिया था कि आम आदमी पार्टी जो है Gujarat में 92 से ऊपर सीट्स लेगी। आज मैं आपको लिख कर देता हूं कि कल आप देख लीजिएगा, एक बहुत बड़ा सरप्राइज मिलेगा। सभी एग्जिट पोल प्रेडिक्शंस जो है फेल होंगे और कांग्रेस बहुत बेहतरीन तरीके से Gujarat में परफॉर्म करेगी।
आशु आशुतोष जी, ये जो ज्ञान के चक्षु कांग्रेस पार्टी के खुल रहे हैं, इसमें कोई दम है? आप आपने म्यूट किया है।
देखिए नाविका जी, अगर कांग्रेस पार्टी अगर अरविंद केजरीवाल से कुछ सीखना चाहती है तो जिस तरीके से एग्रेसिव कैंपेनिंग वो करते हैं, जिस तरीके से मुद्दों को स्टैब्लिश करते हैं, वो कांग्रेस पार्टी को सीखना चाहिए, ना कि लिखकर क्या देते हैं उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं।
नाविका जी मेरे को भी एक समय दें।
मैं अभी भी बहुत जल्दबाजी में नहीं करना चाहता, लेकिन Gujarat का जो असेसमेंट है वो इस आधार पर नहीं होगा कि वहां वहां कांग्रेस पार्टी को तीस सीटें मिलती है, चालीस सीटें मिलती हैं। दो हज़ार सत्रह में Gujarat कांग्रेस पार्टी को सतहत्तर सीटें उसने दी थी और ये उम्मीद की थी कि अगले पांच साल कांग्रेस पार्टी मेहनत करके सत्ता से BJP को बाहर कर सकती है।
आप अगर 40 सीट पाने पर अगर आप खुश हो जाते हैं तो भगवान आपका भला करे। अगर आप 30 सीट पर खुश हो जाते हैं, नंबर टू बनने में अगर आप, आप कामयाब होते हैं तो आपको भगवान आपका भला करे। लेकिन जरा ये देखिए कि एक पार्टी जो पिछले एक साल में वहां कोशिश करती है और आज वो ट्रायंगुलर फाइट कर देती है, तो ये उसकी बहुत बड़ी कामयाबी है। 2027 में खुदा ना खास्ता वहां कांग्रेस पार्टी दिल्ली की तरह ना हो जाए, मुझे चिंता इस बात की है वहां।
कांग्रेस सरकार बनाएगी Gujarat में।
तो सिरसा जी, नहीं नहीं एक मिनट सिरसा जी, मेरा सवाल यही है, एमसीडी में ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट नहीं हुआ, BJP को हुआ नुकसान, एमसीडी से हाथ धोना पड़ा।
अगर बनाए तो आपको मुबारकबाद मैं अभी दे देता हूं।
क्या Gujarat में चाबी ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट के ऊपर ही निर्धारित है?
नहीं नविका जी, बिल्कुल नहीं। हम कांग्रेस के साथ स्ट्रेट फाइट में भी पिछले पंद्रह साल से निरंतर जीतते आ रहे हैं। पहले आपको ये जरूर याद रखना होगा। हाँ, भी कांग्रेस ने अपने वोटर के साथ धोखा किया दिल्ली में, वो अलग बात है। कांग्रेस ने Gujarat के वोटर के साथ धोखा किया, वो भी अलग बात है। अपने कार्डर को भी बीच में छोड़ गए और अपने लीडरों को कह दिया कि चुपचाप आम आदमी पार्टी को वोट डलवा दो, हमारा Gujarat में इनके साथ पैक्ट हो गया, ये Gujarat खाली कर रहे हैं और इसलिए आपने दिल्ली की वोट सब इनको डलवानी है, वो एक अलग विषय हो सकता है।
ये कहां की थ्योरी है सर? किस आधार पे आप ये कह रहे हैं?
लेकिन लेकिन नविका जी, एक सच्चाई ये है, मैं बता रहा हूँ, हाँ बता देता हूँ, आधार भी बताता हूँ अभी आधार।
किस आधार पे कह रहे हैं आप ये? ये आप मनगढ़ंत कहानियां क्यों बनाते हैं, क्यों देश को गुमराह करते हैं?
अरे भैया आप रुक तो जाइए, बताते हैं ना,
किस आधार पे आपने कहा कि हमने अपने काडर
भाई आप आप
बताते हैं ना अभी, आधार भी बता देते हैं।
छोड़ दिए?
पदयात्रा कर रहे हो तो राह दिखाओ ना भाई, राह राह दिखाइए अपने पार्टी को।
अरे बता देते हैं ना आधार भी अभी। अरे भाई नाविका जी, आधार भी बता देते हैं ना, तो मैं आधार भी बता देता हूं ना। आधार देख लीजिए ना, चार सीटें जब आपके पास आ रही हैं Gujarat के अंदर, अचानक अरविंद केजरीवाल रातों रात गायब हो जाते हैं। जो सीटें लिख कर देते थे हमारी, सॉरी माफ करना, हिमाचल में जो लिख कर दे रहे थे कि हमारी हिमाचल में सरकार बनेगी, अचानक अपने लोगों को वहां से विड्रॉ कर लेते हैं और कांग्रेस दिल्ली से अपने लीडरों को विड्रॉ कर लेती है। आप बता दीजिए दिल्ली में कौन सा नेता चुनाव लड़ने के लिए आया?
हिमाचल से आम आदमी पार्टी ने इसलिए विड्रॉवल किया क्योंकि उसका कोई अस्तित्व नहीं था।
मैं आपको पिछली चुनाव की आपको सर हिस्ट्री बताता हूं, rahul gandhi भी दिल्ली में आया था।
अरे
से, सेठी जी, सेठी जी, क्या आम आदमी, क्या ये बहुत
हाँ आगे ना बात पे देखा नाविका जी, मान
सिरसा साहब,
बहुत सीरियस इल्जाम है, बहुत
के ना आपके टीवी चैनल पर, इस नेशनल
आप
सीरियस इल्जाम लगा रहे हैं सिरसा
चैनल पर मान गए ना, ये
rahul gandhi जी कहां कहां
जी।
मान गए कि
जाएं?
क्या सेठी जी बैकडोर से कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच में कोई अंडरस्टैंडिंग है?
इन्होंने विड्रॉ किया, ये मान गए आपके सामने, इनको कैसे पता विड्रॉ हुआ? नाविका जी, नाविका जी मुझे दस सेकंड दीजिए।